बच्चों, आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम सीखेंगे कि गुणा क्या होता है और उसे कैसे करते हैं। तो एक दिन आपके घर में आपके कुछ दोस्त आए तो आपकी मम्मी ने एक कटोरी में लड्डू रखकर कहा कि इन्हें अपने दोस्तों में बांट दो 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 लड्डू। तो आपने बांटना शुरू किया। आपने दिया एक दोस्त को दो लड्डू, फिर दूसरे को दिया दो लड्डू, फिर तीसरे को दिया दो लड्डू, फिर चौथे को दिया दो लड्डू, फिर पांचवें को दिया दो लड्डू, फिर छठे को दिया दो लड्डू। तो आपने इस तरह से बांट दिया। फिर आपके दोस्त ने पूछा कि कटोरी में कितने लड्डू थे तो आपने इनको जोड़ना शुरू किया। दो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो आपको पता चला कि कटोरी में बारह लड्डू थे और आपने बारह लड्डू को बांट दिया। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं। दो धन दो धन दो धन दो धन दो धन दो। अब इन सबको हम जोड़ते हैं। दो दो, चार, दो, छः, दो, आठ, दो, दस और दो, बारह। ये आ गया बारह। तो यहाँ तो कम लोगों में लड्डू बांटने थे तो आपने बांट दिया, कोई परेशानी नहीं हुई। लेकिन जब बहुत सारे लोगों में लड्डू बांटना होगा तो फिर इस तरह से बांटने में तो परेशानी होगी और इस तरह से बांटेंगे तो थक भी जाएँगे। तो इसके लिए हम बार बार जोड़ न करके गुणा करते हैं। अब देखिए आपने दो दो लड्डू बांटे हैं प्रत्येक को तो यहाँ पे दो लिख दिया। और कितने लोगों में बांटे हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। तो यहाँ पे छह लिख दिया। अब हम इसको आपस में गुणा कर देंगे मतलब पहाड़ा पढ़ेंगे। छह का पहाड़ा दो बार, छह दूनी बारह। ये जल्दी हो गया। इससे हमें यह पता चलता है, जो ये हमने किया प्रक्रिया तो इससे हमें यह पता चलता है कि जो गुणा होता है वह दोहराया हुआ जोड़ होता है। यदि कोई संख्या बार बार रिपीट होती है या दोबारा आ रही है तो उसे हम गुणा कर सकते हैं और गुणा जो होता है वह असल में जोड़ ही होता है।
चलिए इसे एक और उदाहरण से समझते हैं हम गुणा को। आपकी मम्मी और पापा खेत में जब पौधे लगाते हैं तो वो भी लाइन से लगाते हैं, टमाटर या मिर्च जो भी पौधे लगाते हैं। तो चलिए इसे भी हम समझते हैं। अब पहले हम देखेंगे इसमें कि इस लाइन में कितने पौधे लगे हुए हैं। तो ये चार हैं तो हमने लिख दिया चार। अब इस तरफ़ से देखेंगे कितने हैं, तीन, तो लिख देंगे तीन, गुणा का निशान लगा के। अब इसको गुणा करेंगे, चार तिया बारह। अब हमने इधर से तो देख लिया, चलिए अब हम इधर से भी देख लेते हैं। इधर से कितने हैं पौधे? तीन, तो हमने लिखा तीन। और इस तरफ़ कितने हैं इस लाइन में? चार, तो हम यहाँ पे चार लिख देंगे। तीन चौके बारह। तो देखा बच्चों, इससे हमें एक बात पता चली है कि यदि हम संख्याओं को अदल बदल कर गुणा करें तो गुणनफल एक ही आएगा। चाहे हम चार को पहले लिखें और तीन को बाद में, चार का गुणा तीन से करेंगे तो बारह आया और तीन का गुणा चार से करेंगे तो बारह ही आया। चलिए एक और तरीका सीखते हैं, इसी संख्या को हम देखते हैं, चार और तीन का गुणा अगर करना है तो चलिए, अगर आपका पहाड़ा पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो हम ऐसे कर लेते हैं। चार है तो हमने चार लाइन खींच ली, एक दो तीन और चार। अब गुणे कितना है? तीन, तो हम इधर भी तीन लाइन इस तरफ़ खींच लेंगे। अब जहां जहां पे ये लाइन कट रही है इन जगहों पे हम पॉइंट बना लेंगे। अब हम इनको गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। ये देखिए फिर से बारह आ गया, चार गुणा तीन बारह आ गया। तो बच्चों आज आपने गुणा को सीख लिया, समझ लिया कि गुणा क्या होता है, और कल की क्लास में हम बड़ा गुणा के प्रश्न सीखेंगे।